गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी लोग ये सुबा का टाइम है देखिए यहां हम लोग जो है नारियल पानी पीने के लिए नारियल काट रहे हैं एक्चुली में नारियल पानी तो मार्केट से लेकी आओ तो कटा कटाया मिलता है जट से उसमें पाइप श्ट्रा लगाओ और पीलो मगर हमारे यहां मेरे हस्बेंड नारियल पानी लिया आये थे कहीं बाहर गये हुए थे धेर सरा ला दिये थे जो बिना कटा हुआ था और उनके पास टाइम नहीं था मेरे देवर लोगों के पास भी टाइम नहीं था, सुबा काही निगल जाते थे, कौन काटता, इस वज़ा से हम लोगों ने कहा, चलो हमें लोग ट्राई करते हैं, तो हम लोग खुद से ही नारियल काट रहे हैं, और आप लोग भी देखिए कैसे हम लोग काटते हैं, थोड़ अच्छा रहता है, सिहत के लिए बहुत बढ़िया रहता है, अगर इसे सुबा मॉर्निंग में पिया जाए, तो और भी बढ़िया रहता है, तो बस सुबा सुबा मॉर्निंग में ही हम लोग नारियल पानी काट रहे हैं, ताकि सबसे पहले सुबा मॉर्निंग में नारियल पीया जाए मेरी देवरानी और हम दोनों लोग मिलके इसको काट रहे हैं पानी अच्छा निकलाया है चलिए नारियल पानी तो हम लोगों ने पी लिया अब मैं इधर कुछ फ्रोट्स वगेरा भी काट रही हूं खाने के लिए सुबा में क्योंकि सुबा में ये सब ज्यादा बढ़िया रहता है इधर अमरूत ये अमरूत देखिए बहुत ही अच्छा और बहुत बड़ा सा था इस समय तो अमरूत का सीजन है बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाता है मेरे गाल्डन में भी अमरूत लगा है आप लोगों ने देखा ही होगा मगर ये मार्केट वा काट रही हूं जो कि मैं आप लोगों के शाद भी शियर कर रही हूं इधर अमरूत और संत्रा संत्रे का भी इसमें सीजन है तो बस वही फ्रूट्स हम लोग खा रहे हैं इधर मैं गेहूद वोई हुई थी वही मैं ध्रूप में सुखवा रही हूं ताकि अच्छे से केहूँ सूख जाए तो चलिए मैं आपको सेम का चोखा बनाना दिखा रही हूं मैं आपसे बोली थी ब्लॉग में कि मैं आपको सेम का चोखा बनाना जरूर सिखाऊंगी तो देखिए सबसे पहले सेम को अच्छे से वास कर लीजिए और उसको कुकर में आलू और सेम दोनों एक साथ बॉयल कर लिए दो तीन सीटी लगाईए एकदम बढ़्या से बॉयल हो जाता है और फिर उसके लिए अद्राक लैसुन मिर्चा डालने के लिए मैं मिक्सर में दर्दरा कर ली हूँ उसके बाद सबसे मेन होता है इस सेम की सफाई करना इसमें जो रेशे होते हैं उसको बहुत ही काईदे से निकाला जाता है क्योंकि अगर नहीं निकालेंगे तो चोखा हमारा बढ़्या नहीं बने गया इस वज़ा से उस रेशे को देखिए मैं कैसे निकाल रही हूँ वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ ताकि आप भी देखें इसी त आदी मेरी हुई उसके बाद मैं जानी हूँ सेम का चोखा कैसे बनाया जाता है मुझे बहुत ही अच्छा लगता है तो मैं सोची क्यों ना मैं आप लोगों के शाद भी इसको शीर करूं क्या पता आप मैंसे बहुत लोगों को आता हो कुछ लोगों को नहीं आता हो जिसको न मैसर से या फिर आप हाथ से चाहे जैसे जैसे आपको सही लगे एकदम अच्छे से मैस कर लेते हैं मैस करने के बाद उसमें अद्रक लैसों मिर्चा जो हम दर्दरा किये हैं वो डालेंगे इस तरीके से मिक्स करके सब कुछ फिर चोखा बनाईए चोखा बहुत ही लाजवाब को टेश्टी बनता है बैगन का चोखा टमाटर का चोखा तो सभी ने खाया होगा लेकिन यह सब थोड़ा अलग है लेकिन बहुत ही अच्छा लगता है इसमें अद्रक लेसुन मिर्चा थोड़ा सा सरसो का तेल और नमक स्वादा अनुसार डाल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से मिक्स करेंगे तो और भी बढ़िया टेस्ट आता है इस वजह से मैं अपने हाथों से इसको मिक्स कर रही हूं तो लीजिए मेरा तो चोखा बनके तयार हो गया चलिए अब मैं खाना खाने जा रहे हूं मैं लंच यह दोपहर का टाइम है मैं लंच करने जा रहे तो हम दोनों मिलके खाना खा रहे हैं खाना में बहुत कुछ खास नहीं है बस वही सेम का चोखा दाल रोकी चावल यही सब है वही सब हम लोग खा रहे हैं काफी हेल्दी और अच्छा खाना रहता है सेहत के लिए भी बहुत बढ़िया रहता इसलिए ऐसे खाना खाना ज्य नबस्ते कैसे हैं आप लो तो मैं आपको अपने इस ब्लॉग में सेहत से भी जूरी कुछ बाते बताऊंगी मुझे आप तो बहुत दिनों से देखते आ रहे हैं मुझे जानते हैं तो मुझे दो बच्चे हैं दोनों मुझे जो है सिजर से हुए हैं में पहले काफी मोटी थी बहुत मोटी हो गई थी लेकिन मैं कुछ चीजे फॉल्व करती हूं इस वजय से मैं पदली हो गई हूँ, मुझे लगता है ऐसा, आप लोगों को कैसा लगता है, मुझे पर्वेंट करके जरूर बताएं, पहले के अपेच्छा में बहुत ही पदली हो गई हूँ, और मेरा पेट भी काफी अंदर हो गया है, बहुत कुछ नहीं करना रहता है, दस या पास मिनट है, आधा घंटा कर रही है, तो बहुत अच्छी बात है, इतना टाइम नहीं है, तो दस से पंद्रा मिनट आप जरूर जरूर वर्गाउंट करिए, मॉर्निंग में टाइम निकालना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन ऐसा नहीं है, जो काम आप करना चाह ल जरूर चलें, बिना दस कदम चलें, आप बैग पर कभी मत जाएं, नहीं सोएं, और आप खाना सोने से दो घंटा पहले खालें, उसकी बात आप दस कदम जरूर चलें, ऐसी छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगी, तो आप भी फिट हो जाएंगी, मैं तो इही छोटी चोटी बातों का ध्यान रखें, बहुत थी, और सबसे मेन जरूरी बात यह है कि आप बाहर का ना खाएं, बाहर का जादा से जादा अवाइट करें, होम मेट खाना आप जरूर खाएं, घर पर ही बना कर खाएं, कभी कभार आप बाहर का खालें वो अलग की बात है, लेकिन कोसिस करें घर पर खाना बनाए और घर पर ही खाए घर वाला खाना ज्यादा बढ़िया रहता है बस ऐसे ही छोटी छोटी बातों का आप भी फॉलो करिए आप भी जरूर अगर आप लोगों को मेरी बाते अच्छी लगी हूं जरा भी अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल क लाइक करें सस्क्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेर करें और कमेंट जरूर जरूर करें तो ये रात के नो बजे की टाइमिंग का है जो कि मैं खाना खाली हूं खाना खाने के बाद मैं टहल रही हूं वही मैं आप लोगों के साथ शेर कर रही हूं मेरा डेली का रूटीन है, खाना खाने के पास जरूर मैं दस कदम चलती हूं, उसके बाद ही मैं सोने के लिए बेट पर जाती हूं, तो कैसा लगा मेरा ब्लॉग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, बाबाई